लेसिक लेज़र से कितने नंबर तक का चश्मा हट सकता है, ये सवाल बहुत ही कॉमनली पूछा जाता है और इस वीडियो में मैं आज आपको इसी सवाल का आंसर दूंगी। इसी तरह के वीडियोस हम आपके पास लाते रहते हैं जो कि आई डिजीजेस और लेसिक लेज़र से रिलेटेड हैं। तो आप और भी कुछ जानना चाहते हो तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हम आपको रेगुलर ऐसी इन्फॉर्मेशन देते रहेंगे। नमस्ते, मैं हूं doctor Mohita Sharma, senior eye specialist and phaco refractive surgeon at Tirupati eye centre, जो कि नॉर्थ इंडिया का one of the largest eye hospitals है, Sector-33 Noida में। तो अगर हम लेसिक लेज़र की आज जो बात कर रहे हैं तो सबसे पहले मैं बता दूं आपको कि जो लेसिक लेज़र होता है, ये आई अगर है, आई का मॉडल है, तो ये कॉर्निया होता है ब्लैक पोर्शन, इसके ऊपर हम कुछ टिश्यू कट करते हैं। जब हम टिश्यू कट करते हैं, हम इस तरह से करते हैं कि आपका पावर जो है न्यूट्रलाइज हो जाए, कॉर्निया की शेप चेंज हो जाए। पावर्स कई तरह के होते हैं, जैसे कि प्लस पावर होता है जो कि रीडिंग का होता है, इसको कहते हैं हाइपरमेट्रोपिया। माइनस पावर होता है जिसको कहा जाता है मायोपिया, ये डिस्टेंस के लिए इसमें नज़र कमज़ोर होती है। एस्टिग्मेटिज्म होता है यानी कि सिलेंड्रिकल पावर एक पर्टिकुलर एक्सिस में होता है। और प्रेसबायोपिया जिसका मतलब है कि 40 के बाद जो चश्मा लगता है सभी को, उसको कहते हैं प्रेसबायोपिया। तो लेसिक लेज़र एक बहुत ही एडवांस टेक्नोलॉजी है, उसमें बहुत चेंजेस आए हैं जिसकी वजह से हम पावर को बहुत अच्छी तरह से करेक्ट कर सकते हैं। मायोपिया यानी कि माइनस पावर को रफली अराउंड माइनस एट से माइनस टेन तक हम करेक्ट कर सकते हैं। दो, ये टोटली इस पे नहीं डिपेंड करता कि कितना पावर है, इस पे भी डिपेंड करता है कि आपकी कॉर्निया की थिकनेस कितनी है। इसके लिए हम कुछ एडवांस टेस्ट करते हैं। ये एक मैं आपको फोटोग्राफ दिखा रही हूँ, इसको कहते हैं पेंटाकैम। बहुत ही एडवांस टेक्निक्स होती हैं, मशीन्स होती हैं जो आपके कॉर्निया की थिकनेस और उसकी शेप को सबको असेस कर लेती हैं, जिससे पता लग जाता है कि आपका एक्चुअली कितना पावर करेक्ट हो सकता है। प्लस का पावर्स रफली हम लोग अराउंड प्लस फाइव टू प्लस सिक्स तक करेक्ट कर सकते हैं अपनी एडवांस टेक्नोलॉजीज़ के साथ। और जो हम लोग यूज़ करते हैं उसका नाम है जायोप्टिक्स, जो बॉश एंड लॉम टीनियो की टेक्नोलॉजी है। सिलेंडर्स हम अराउंड थ्री एंड हाफ टू फोर तक के भी सिलेंडर्स करेक्ट कर सकते हैं, जो पहले संभव नहीं था लेकिन आज की डेट में है। और प्रेसबायोपिया यानी कि रीडिंग का जो चश्मा है जो 40 के बाद आता है, उसको भी हम करेक्ट कर सकते हैं बाय स्पेशलाइज्ड टेक्नोलॉजी जिसको कहते हैं सुप्राकोर। अगेन ये एक बॉश एंड लॉम की टेक्नोलॉजी है, बहुत ही एडवांस्ड है। तो ये थी information about how much power we can correct. I hope आपको ये इन्फॉर्मेशन यूजफुल लगी होगी और, और भी कुछ आप जानना चाहें तो कमेंट बॉक्स में जाकर हमसे सवाल पूछ सकते हैं, हम आंसर ज़रूर देंगे। Thank you.